हेलो स्टुडेंट्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल ट्रिटोरियल क्लासेज बाई गरीमा सिक आज हम लोग BCA47 की मैस पढ़ेंगे जिसका नाम मैथमेटिक्स थर्ड है और उसकी यूनिट 2 चल रहे थी हम लोगों की तो यूनिट 2 में हम लोग नेक्स टॉपिक पढ़ेंगे और एक बात और बताने थी आप लोग को कि अगर आप लोगों को वीडियो में क्लियर नहीं है बोड तो मेरे जितने भी वीडियो हमने डाले हैं उतने सभी वीडियो में बोड की पिक उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी अगर आपके बहुत अच्छे नंबर आ जाएंगे और नोट्स बनाने हैं और प्लस त्यार भी करने हैं ठीक है तो आएए देखते हैं आज हम लोगों की थेओरम है प्रूफ डेट आ ओनोटोनिकली इंक्रेजिंग और बाउंडड निई सीक्वेंस कर्वैंस तु इट्स सूप्रीमम चिक है तो सूप्रीमम के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं पहले ही इन्फिमम प today और मोनोटो प्रूस्ञ निग को भी हम लोग पढ़ चुके थेओर सीक्वेंस कनवर्ज तू इस सुप्रीम ठीक है तो लेट एसन एसन क्या है सीक्वेंस भी अबाउंडेड मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग सीक्वेंस तो जो हमारी थियोरम में गीवन था वही हमने माल लिया इस चीज को कि यह मोनोटोनिकली मोनोटोनिकली इंक्रीजिंग सीक्वेंस है तो हमें क्या शो करना है कि एसन कनवर्जेंस तू एल क्या होता है अगर कोई सीक्वेंस कनवर्जेंस सीक्वेंस होती है तो उसका केवल एक ही लिमिट पॉइंट होता है और वो जो लिमिट पॉइंट होता है वो उसका आठेगंBald骯 मतलग सबसे जो है बड़ा नमबर उसका होता है सिक्विंग्स का तो उसके बाद हो सकते उसके रोसकते उससे पहले उससे बाद में भी होसकते लेकिन एक कणर सीखेट है तो उसका केवल one and only one limit point होता है जो अभी तक हम लोग पढ़ते आ रहे हैं वो limit point होता है ठीक है और आगे देखिए let epsilon is greater than zero then L minus epsilon is less than L होगा ही अगर L में हम कुछ minus कर देते हैं अब आपने यहां पर देखा कि एपसाइलन की वैल्यू ग्रेटर दन zero है और L में से एपसाइलन आप माइनस कर दोगे तो ऐसे तो छोटा हो जाएगा बही चीज यहां पर लिखी हुई है so that L minus epsilon is not an upper bound भाई अपर बाउंट कैसे होगा अपर बाउंट तो बड़ी वैल्यू होती है तो लिए उसका limit point है अगर हमने उसे कुछ value minus कर दी तो अपर बाउंट तो नहीं हुआ ठीक है इस नॉट एन अपर बाउंट of s s का मतलग क्या है s किसके रिए यूज किया गया है sequence के लिए हैंस अई यह उल्टा e बना हुआ है इसको क्या बोलते हैं there exist क्या बोलते हैं there exist there exist a positive integer m such that sm is greater than L minus epsilon अच्छा हम लोग पहले पढ़नी चुके हैं कि जो m होता है वो small n से छोटा होता है और m depend करता है epsilon पे ठीक है और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि sm जो है वो greater than है L minus epsilon से लेकिन जो sm होता है वो greater than होता है sm से क्यों क्योंकि small n is greater than small m अब आगे देखिए sequence sn is monotonically increasing sequence therefore sn is greater than equal to sn sm is greater than L minus epsilon यह उपर लिखा हुआ है for all यह जो उल्टा a होता है इसका मतलब होता है for all n is greater than equal to m यह बन गई आपकी equation number 1 अब देखिए also l is supremum of s भाई l अगर किसी sequence का limit point है तो वो उसका क्या कहलाएगा supremum कहलाएगा और supremum कहलाने का मतलब है कि l में हम epsilon add कर देंगे therefore sm is less than equal to l तो होता ही है यह bounded sequence में हम लोग एक चीज पढ़ चुके हैं अगर कोई sequence upper bound है और lower bound है तो वो होती है bounded sequence तो उसको हम कैसे दिखाते हैं sn is less than equal to l और greater than equal to नहीं इसका sign यह होता है एक मिल पताते हैं आपको क्या होता है mod के अंदर होता है sn minus l is less than epsilon तो इसको लिखते क्या है l minus epsilon is less than equal to sn और sn is less than equal to l plus epsilon और अगर किसी sequence का limit point क्या है और l है तो वो उसका supreme है और अगर l plus epsilon कर देंगे तो l जो है वो l plus epsilon से क्या हो जाएगा छोटा हो जाएगा तो यहीं लिखा हुआ है sn is less than equal to l क्योंकि l क्या होता है किसी sequence का limit point है यह supreme है और यह l जो है l plus epsilon से छोटा होगा for all n belongs to n n क्या है capital f natural number के लिए यूज हुआ है from equation 1 and 2 देखिए sn is greater than equal to kya है l minus epsilon sn is less than equal to kya है l plus epsilon तो वही चीज from 1 and 2 हमने यह लिखती है अब इसको हम क्या लिख सकते है reverse में sn minus l mod के अंदर less than epsilon जो हमने यहां पर आपको बताया है यह आपका convergence equals का formula होता है for all small n is greater than equal to m और या फिर हम इसको ऐसे लिख सकते है limit sn is equal to l तो यह हमारा proof हो गया चीक है हमने यह वाली हमारी condition थी bounded यह है lower bound यह है upper bound तो अगर lower bound upper bound किसी sequence में है तो वो sequence bounded sequence कहलाती है अब bounded sequence के बाद हमने यह भी proof कर लिया कि यह sequence क्या है convergent sequence है चीक है अब देखो इसमें प्रूफ क्या करना था proof that a monotonically increasing and bounded sequence converge to its supremum तो यह हमारा proof हो गया कि जो bounded sequence होती है वो converge कहां करती है उसके सुप्रीमम पे सुप्रीमम क्या था एल एल क्या है उसका limit point ठीक है तो यह थे theorem आपकी proof हो गई अच्छा अब next heading है limit point of sequence अब limit point of sequence क्या है देखिए a real number P is set to be limit point of sequence SM if every neighborhood of P contains infinite number of terms of the sequence तो यह बोला गया है कि every neighborhood of P contains infinite number of terms real number P अच्छा किसी sequence में एक real number P है ठीक है और यह बोला गया है कि P के neighborhood में neighborhood में मतलब उसके साथ में चाहे वो left hand side हो चाहे वो right hand side हो बहुत सारे infinite number of terms होते है ठीक है जैसे one है माल लो कोई यहां पर लिखा हुआ जैसे यह number line है यहां पर रखा है zero है यह one है और यहां पर minus one है जीरो से minus one के बीच में अब zero के इधर भी infinite number होंगे और zero और one के बीच में भी infinite number होंगी ठीक है तो यह एक बात करिए यह लेकिन क्या zero जो है रिया number में आता है अगर zero real number में आता है अब जैसे यहां पर तो हमने यह example दे दिया एक मिनट हमारा पास आज बेस्टर नहीं है देखिए अब अगर यह देख लेते हैं पॉजिटिव उसमें यह हमारा one यह हमारा two यह हमारा three यह हमारा four तो one से two के बीच में बहुत सारे numbers आएंगे तो से three के बीच में बहुत सारे number आएंगे अच्छा two के left hand side पे भी बहुत सारे number होंगे infinite number और two के right hand side पे भी infinite number होंगे तो माल ले अगर two है वो हमारा कोई real number है और इस sequence में two के neighborhood में two का neighborhood कौन सा हुआ one भी हुआ three हुआ contains infinite number of terms तो यहां पे भी infinite number of terms होंगे इधर आप देखिए इसका example sequence हमने first example इसका देखिए sequence one upon n ले ली ठीक है has only one limit point one upon n में अगर आप n की जगे put करते जाओगे one तो one upon one one होता है फिर n की जगे two put करोगे तो one upon two three put करोगे one upon three one upon four one upon five one upon six one upon hundred one upon thousand ठीक है ten thousand one upon ten thousand one upon one lakhs इस तरीके से बढ़ता जाएगा ठीक है तो कोई ना कोई point ऐसा आएगा कि वो zero के बहुत ही नजदीक बहुत जाएगा ठीक है तो इसका जो limit point क्या होगा ten to zero exactly actually हमने यहां पर लिख तो दिया है कि has only one limit point that is zero but exactly zero नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता क्योंकि n की जो n है हमारा वो natural number है natural number infinite नहीं होते हैं तो फिर अगर infinite नहीं होते हैं तो उसको solve करने पर आपको पता है कि one upon infinity is equal to होता है zero लेकिन जब one upon n की बात की गई n हमारे natural numbers है natural numbers अगर infinite नहीं है कितने हैं हमको नहीं पता ठीक है उसकी हम counting यह नहीं बोल सकते कि infinite है उसकी counting हम नहीं कर पा रहे हैं तो जनरली जिस चीज को हम count नहीं कर पाते हैं तो उसको हम क्या बोल देते हैं infinite ठीक है तो वो tends to zero हो जाएगा one upon n has only one limit point that is zero ठीक है क्योंकि कभी कोई number ऐसा होगा ही नहीं आता जाएगा आता जाएगा आता जाएगा आता जाएगा आता जाएगा एंड की कुछ ना कुछ value हम रखते जाएगे और हमें answer मिलता चला जाएगा ठीक है अब देखिए एंड है एंड क्या है एक सीक्वेंस है है नो लिमिट पॉइंट अब एंड की जगे अगर नैचुरल नंबर से है तो अगर यहां पर आप जो है एंड की जगे वर्न टू थी फॉर फाइशिक सेवन एट नाइन टेन रखते चले गए तो क्या मिलता है कोई इसका लिमिट सब्सक्राइब फिक्सुक्त यहां उपर बन अपन एंड में तो हम बोल रहे ते कि यह जीरो इसका लिमिट पॉंट है एश्टु चैन्स तू जीरो की और अगर सभ लेकिन इस तो माइनस वन मिलता है माइनस वन की पावर 2 रखते हैं तो 1 मिलता है मतलब अगर हम N is equal to 1, 3, 5, 7, 8 यह रखते हैं तो हमें माइनस 1 मिलता है और अगर हम N की पावर 2, 4, 6, 8, 10 यह रखते हैं तो हमें प्लस 1 मिलता है तो हमने यहां पर लिख दिया has 1 and minus 1 as a limit point ठीक है और इसके neighborhood में बहुत सारे point होंगे पोचन भी लगा सकते हैं All the best to all of you. Thank you.